हिंडन में जो जिस तरह से हिंडन नदी का जो एक स्वरूप उज्जवल ध्वल और जिस तरह का रहा था और उसमें हमने जिस तरह से आज दूषित कर दिया है नदी को, आज नदी बीमार सी नज़र आती है, उसको स्वास्थ्य की ज़रूरत है। ये पहलू तमाम आपने हमारे सामने रखे, बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं एक बार फिर से डॉक्टर जितेंद्र नागर जी को बुलाना चाहूँगी कि हमारे साथ जो अभी लोग जुड़े हैं, तमाम लोग बाद में, उन सभी के सामने एक बार फिर से पूरी रूपरेखा अगर वो रख दें, ताकि हम वो जो बहाव है, वो जो क्रम है, वो तारतम्य जो है वो लगातार बना रहे।
धन्यवाद मैम। बस मैं जो बाद में साथी लोग आए हैं, और क्योंकि कार्यक्रम के मायने इसलिए ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि जब शहर के प्रथम नागरिक माननीय महापौर महोदय हमारे बीच में हैं, श्रीमती ashasharma जी, मैं चाहूँगा एक बार जोरदार तालियों से आप उनका स्वागत करें। और D F O doctor sorry Shrimati Diksha Bhandari ji, क्योंकि पहले मैंने रूपरेखा बताई थी, मैं एक मिनट में सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि जो हमारे मंचासीन हैं, मेयर साहिबा से भी मेरा निवेदन है और डी एफ ओ मैम से भी निवेदन है, सी पी सी बी और और जामिया मिलिया के जो प्रोफेसर हैं या जो और साथी लोग आए हैं, हमारा सिर्फ मंथन करने का उद्देश्य ये है कि हम किस तरीके से, सही बात कही संजय कश्यप जी ने कि पच्चीस साल से प्रयासरत है तो आखिर हिंडन साफ क्यों नहीं हुई, ghaziabad शहर क्यों सबसे ज़्यादा उसे प्रदूषित करता है। तो शासन प्रशासन जो काम करता है या जो जनता करवाती है बैल और गाड़ी की तरह, हमें चाहते हैं कि हमारे अधिकारी और प्रशासन के लोग और वैज्ञानिक हमें ये बताएं कि जनता और एन जी ओ या जो एक्टिविस्ट लोग हैं वो किस तरीके से अपनी भागीदारी कर सकते हैं। आपके जो सुझाव होंगे हम उसको मानेंगे और जो सुझाव जनता की तरफ से आएंगे, पूरा अब तक क्या रूपरेखा है वो एक वाइट पेपर के तौर पे हम आपको रखेंगे। मैम ये इस कार्यक्रम की रूपरेखा है। आप क्योंकि जन सहयोग के बिना भी कोई काम पूरा नहीं होता, जैसे गंगा का मोदी जी ने आंदोलन बनाया था, सरकार ने बनाया, उससे पहले एन जी आर भी बना था यू पी ए गवर्नमेंट में, ऐसे ही हिंडन के लिए भी एक मूवमेंट बने और हम किस तरीके से उसमें योगदान कर सकते हैं, इस कार्यक्रम का ये मुख्य उद्देश्य है। धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया। और अब जो है।